अरे घूरना बंद करो, पहले SUBSCRIBE करो। एक भी मछली पकड़ में नहीं आई और सारे समोसे भी खत्म हो गए। एक काम करो, तुम मछली पकड़ो और मैं समोसे लेकर आता हूँ।
चुपचाप यहाँ बैठे रहो, सब्र का फल मीठा होता है।
अरे फल किसे खाना है, हम तो यहाँ मछली पकड़ने आए हैं।
तुम तो मुझे पागल ही कर दोगे। ए, वो देखो तुम्हारा कांटा हिल रहा है।
ये क्या लगता है इसमें कोई खजाना है?
ये तो बहुत ही कीमती बॉक्स लग रहा है। चलो जल्दी से डॉक्टर झटका के लैब में जाके इसे खोलते हैं।
अब सब लोग दिल थाम के बैठो, हम अब करोड़पति होने जा रहे हैं। और ये तो इजिप्ट की मम्मी है।
और उसकी गोद में मम्मी डॉग है। मम्मी डॉग पहली बार देखा है। रो मत मोटू, रो मत, इससे ऊपर गए तो हजारों साल हो गए। अभी रोने का क्या मतलब, तुम भी बड़े इमोशनल हो।
मैं तो इसलिए रो रहा हूँ कि इसमें खजाना है ही नहीं। हमारा करोड़ों का नुकसान हो गया। अब इस मम्मी को लेके हम क्या करेंगे?
हम पैसा लेकर ये मामी लोगों को दिखाएंगे और लाखों कमाएंगे।
जय हो, ये अच्छा आइडिया है।
हाँ। अब मोटू तुम इसकी रखवाली करो, हमें अभी बहुत से काम है। पूरे फुरफुरी नगर में पोस्टर लगाने।
ये मम्मी मैंने पकड़ी है, वो देखो उसका ब्रेसलेट कितना अच्छा है, वो मैं ले लूं?
उसे छूना भी मत, हजारों साल पुरानी है, टूट के बिखर जाएगी।
मैं मम्मी से मांग लेता हूँ, मम्मी मुझे जरूर वो ब्रेसलेट दे देंगी। मम्मी लोग अपने बच्चे को कुछ मना नहीं करती।
अच्छा बाबा मांग लेना, अगर वो दे दे तो ब्रेसलेट तुम्हारा, लेकिन निकालना मत।
मम्मी मुझे वो ब्रेसलेट दो ना। Mummy please please, mummy please वो ब्रेसलेट मुझे दे दो, मुझे वो चाहिए चाहिए और चाहिए। मम्मी लोग तो अपने बच्चों को कुछ मना नहीं करते, फिर तुम कैसी मम्मी हो? जाओ, मैं तुमसे बात नहीं करूंगा, रात को खाना भी नहीं खाऊंगा। ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। आल तू जलाल तू, आई बला को टाल तू। मैं सपना देख रहा हूँ, मैं सपना देख रहा हूँ, मैं सपना नहीं देख रहा हूँ, मैं जाग रहा हूँ। नहीं पतलू, आल तू जलाल तू, आई मम्मी को टाल तू, आल तू जलाल तू, आई मम्मी को टाल तू।
पलंग के नीचे क्या कर रहे हो? मम्मी के पास कौन है?
मम्मी के पास कोई नहीं है, वो जाग गई है और मेरे पीछे पड़ी है।
मम्मी कैसे जाग सकती है?
अरे मम्मी को तो छोड़ो, उसका डॉगी भी जाग गया है। ये सुनो सुनो, ये उसी मम्मी डॉगी की आवाज है। खोलना मत, खोलना मत, खोलना मत। आगे मम्मी है और पीछे मम्मी डॉग, हमें चारों तरफ से घेर लिया है।
तुम डरते रहो, मैं देखता हूँ कौन है।
आ,
<laughs> तुम्हारी वजह से मुझे भी मम्मी दिख रही है। मोटू मोटू बाहर मम्मी खड़ी है, असली वाली मम्मी, भागो! मोटू जल्दी कुछ करो।
खाली पेट मेरे दिमाग की बत्ती नहीं जलती, तुम ही कुछ सोचो।
आइडिया, चलो खिड़की से भागो।
इसे तो बस एक ही काम है, अब क्या करें, हम घिर चुके हैं, चलो सरेंडर कर देते हैं।
एक और आइडिया, एक बार मैंने हाउसमेट बनके उधार मांगने वालों को बुद्धू बनाया था, याद है?
अच्छा आइडिया है, कोशिश करो।
हेलो, मोटू से मिलने आई हो? मैं उसकी हाउसमेड हूँ। दो महीनों से मेरी सैलरी नहीं दी है, उसे पकड़ के मेरी भी सैलरी दिलवा दो प्लीज। जल्दी जाओ, वो पीछे की खिड़की से भाग रहा है।
क्या हुआ?
तरकीब नहीं चली।
अरे मेरे पे क्यों भौंक रहे हो? हिम्मत है तो मेरे पीछे जो पड़ा हुआ है उस पे भौंको।
क्या हुआ? सारी हेकड़ी निकल गई। अरे motu patlu तुम कहाँ था? हमारे मम्मी चोरी हो गया। वो चोरी नहीं हुई है, वो जिंदा हो गई है और हमारे पीछे पड़ी है। जरूर मोटू ने कुछ गड़बड़ की है।
ओ, इस कफिन बॉक्स में लिखा है कि अगर मम्मी का ब्रेसलेट कोई चुरा लेगा तो मम्मी जिंदा हो जाएगी और ब्रेसलेट चुराने वाले को चोरी की सजा देगी।
मोटू वो ब्रेसलेट दो, तुमने वो ब्रेसलेट जरूर चोरी की है।
मैंने चोरी नहीं की, वो मम्मी ने मुझे दिया है। मैं वापस नहीं दूंगा, नहीं दूंगा।
ओए कसम मेरे मरीजों की, भागो!
भागो नहीं, मोटू से ब्रेसलेट छीन के उसे वापस करो।
नहीं नहीं, मम्मी ने मुझे खुद दिया है, मैंने चोरी नहीं की, नहीं की।
जल्दी करो वरना ये हम सबको मम्मी बना देगा।
बच गए यार, बल्ले बल्ले, ओए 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 बल्ले बल्ले। ओए मोटू खुश हो जा, हम बच गए यार, वरना वो मम्मी पता नहीं हमारा क्या हाल करती यार।
मैंने चोरी नहीं की थी, मैं चोर नहीं हूँ। मम्मी तुम बताओ ना इन्हें, तुमने मुझे ये दिया था है ना, बताओ ना। अरे चुप क्यों हो मम्मी, मेरी इज्जत का सवाल है।
ये क्या कर दिया मोटू, वो फिर से जिंदा हो गई। भागो!
Like, share,
subscribe.
क्या?